इनके बिना है ना आप सूरत से माल नहीं छुड़वा सकते। जब भी आप माल लेंगे इन कागजों। नमस्ते व्यूअर्स, मैं Sumit भाई Mb Creation Surat से। उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। अब आज का वीडियो भी बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है। ट्रांसपोर्ट संबंधित पूरी जानकारी इसमें आपको मिलेगी, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल होता है घर से निकलने से पहले ही हर कस्टमर का जो सूरत आता है कपड़ा परचेज करने के लिए कि यार माल इतना सारा वहां से कैसे लेके आएंगे, ट्रांसपोर्ट में कौन लगवाएगा। और सीधी बात है, जैसे अभी आपने मेरे थंबनेल पे भी देखा ना कि कुछ जरूरी चीज़ें होती है, जैसे इनके बिना है ना आप सूरत से माल नहीं छुड़वा सकते। जब भी आप माल लेंगे इन कागजों के बिना छुड़वा नहीं सकते। तो ये कागज आपको कौन देगा, दुकानदार देगा या ट्रांसपोर्ट वाला देगा, आपका कांटेक्ट उनसे कैसे होगा, ये सारी डिटेल मैं बता देता हूं ताकि ट्रांसपोर्टेशन संबंधित कोई भी प्रॉब्लम आपकी हो वो आसानी से सॉल्व हो जाए और आपको बिना किसी परेशानी के आसानी से आपका जो भी माल जहां से परचेज किया आपके शहर तक बिना किसी परेशानी के पहुंच जाए और आप आसानी से उसको छुड़वा के अपना बिजनेस स्टार्ट कर पाए। क्योंकि ये है तो एक इजी प्रोसेस, लेकिन इसका पता होना जरूरी है। बिना पता मतलब कि कहते हैं ना कि अगर कुछ पता ही नहीं है तो फिर वो चीज़ मुश्किल ही है अपने लिए। अगर पता होती है तो वो एक प्रोसेस पता होता है तो फिर सारी चीज़ें आसान हो जाती है। तो आज वही प्रोसेस मैं बताऊंगा, बहुत सिंपल सी गणित है। सबसे पहले आपको देखना है कि भाई जैसे ट्रांसपोर्ट वाले, मैं कई जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगा। जैसे ट्रांसपोर्ट वाले हैं वो किस सिटी का कितना चार्ज करते हैं, वो बंडल के हिसाब से चार्ज करते हैं या फिर किलो के हिसाब से चार्ज करते हैं, ये बहुत सारे सवाल होते हैं, ये सारे मैं क्लियर करूंगा आपको। प्लस जितनी दूरी होती है उसके हिसाब से चार्ज करते हैं और मैक्सिमम एक बंडल का कितना पैसा लगता है, ये भी सवाल आपके अंदर आता है। प्लस हमारे शहर तक मतलब वो ट्रेन से पहुंचता है या फिर ट्रकों से पहुंचता है, रोडवेज से पहुंचता है या फिर हवाई जहाज वगैरह से पहुंचता है, कैसे पहुंचता है, ये भी मैं दूंगा आपको। आउट ऑफ इंडिया की भी बता दूंगा और इंडिया की, इंडिया के तो मोस्टली जो भी शहर है वो ऐसा कोई नहीं है जहां पे पार्सल सूरत से नहीं जाते हो। अब यहाँ से देखिए नॉर्मल बात है कि भाई आप जब परचेस करने आते हो तो कोई दस पंद्रह बीस हज़ार का सामान तो है नहीं कि अपन ने साथ में ठेली में बैग में डाला और ले गए अपने साथ में ट्रेन में। अब आप जब ज़्यादा परचेस कर रहे हैं, लाख रुपए का है, दो लाख का है, पाँच लाख का है, तो सीधी सी बात है कि बिना ट्रांसपोर्टेशन यहाँ से माल नहीं जाएगा। अब उसमें भी फॉर्मेलिटी होती है कि आप खुद ट्रांसपोर्ट में नहीं डाल सकते। आप कैसे नहीं डाल सकते? आ, क्योंकि आपके पास में जो पूरा प्रोसेस होगा, अब जैसे मेरे यहाँ से आपने माल परचेस किया है, ये ज़रूरी जानकारी है, पहले सुन लीजिए कि मेरे पास में जैसे आपने परचेस किया, अब एक लाख रुपए का मान लीजिए आपने मेरे यहाँ से परचेस कर लिया, अब एक लाख के ऊपर मैंने आपको बिल बना के दे दिया पक्का, क्योंकि पक्के में ही जाएगा पार्सल और पक्का ही काम हर जगह पे यहाँ सूरत में मोस्टली होता है। तो <clears throat> एक लाख रुपए में मैंने आपको बिल दे दिया, बिल के साथ में एक बनता है ई वे बिल, वो भी हमारी जिम्मेदारी होती है, आपको उसकी कोई नॉलेज नहीं है, आपको पता भी नहीं है कि भाई आ, कैसे ई वे बिल बनता है वगैरह, वो हम बना के देंगे और ट्रांसपोर्ट में हम चालान दे देंगे। तो ये आपका पार्सल यहाँ से चला जाता है। इसके बाद में जाने के बाद में अब जब ये कागज़ जो मैं बता रहा हूँ ना, ये कागज़ वहाँ से बन के आता है ट्रांसपोर्ट से हमारे पास में, क्योंकि वो ट्रांसपोर्ट वाला आपको नहीं जानता है, वो हमें जानता है कि भाई सीध हमने उसको पार्सल दिया है Mb Creation भेजने वाला, आप लेने वाले में उसमें कि भाई जो पार्सल वहाँ पे रिसीव करेगा, आपकी डिटेल हम वहाँ डालते हैं। तो एक आईडी फोटो वगैरह आपकी लगती है, वो हम यहाँ से कर दें। फोटो की जरूरत नहीं होती है, एक आईडी की फोटो लगती है, तो वो आईडी हम यहाँ से अटैच करके भेजते हैं ई वे बिल और बिल के साथ में, तो बहुत इजीली बुक हो जाता है। पहले बुकिंग की जानकारी दे रहा हूँ, फिर आपको खर्चा कितना लगता है सिटी वाइज स्टेट वाइज वो आपको मैं बता दूंगा। तो आप यहाँ से पार्सल बुक हो जाता है। बुक होने के बाद में, पार्सल जाने के बाद में एक दिन बाद ये इसका बिल्टी बन के हमारे पास में आता है, जैसे मैंने आपको बताया। अभी ये जैसे मेरे हाथ में बिल्टी है ना, ये है वाराणसी की, मेहता ट्रांसपोर्ट की, वाराणसी की। ये यूपी के लिए हमारे जो पार्सल जाते हैं ना वो मेहता ट्रांसपोर्ट में जाते हैं, क्योंकि बहुत अच्छी सर्विस है, चार्जेस भी बहुत अच्छे हैं, नॉर्मल है और किसी भी व्यापारी को भारी नहीं लगते हैं। तो और इनकी भी मैं गणित बताऊंगा कि किस हिसाब से चार्ज करते हैं, वो लास्ट में बताता हूं आपको। तो आपने एक लाख रुपए माल बुक किया, हमने दे दी, ये बिल्टी हमारे पास आ गई, हमने आपको फोटो व्हाट्सअप कर दिए, व्हाट्सअप कर दी। व्हाट्सअप के थ्रू आपको 90% जो ट्रांसपोर्टर्स होते हैं वो व्हाट्सअप के ऊपर दे देते हैं अगर आपकी पेमेंट क्लियर है तो। अगर नहीं है या फिर हमने स्पेशली उनको बोला है कि भैया जब तक बिल्टी आपके पास में ओरिजिनल जमा नहीं होती है तब तक पार्टी को माल नहीं देना है, तो वो आपको माल नहीं देगा वहाँ पे। फिर एक ही सोल्यूशन होता है कि अगर आपकी पेमेंट बकाया है हमारे पास में तो आप वो पहले पेमेंट कर दीजिए, उसके बाद में हम वहाँ जाएंगे ट्रांसपोर्ट में ये बिल्टी ओरिजिनल यहाँ से जमा करवाएंगे और तुरंत वो आपको माल दे देगा। क्योंकि ये अलग केस होते हैं, कई बार होते हैं ना, जैसे आपने मान लीजिए लाख रुपए का परचेस किया, मुझे पच्चीस परसेंट आपने पेमेंट दी, किसी भी दुकानदार की ये, ये चीज़ होती है, मैं बता देता हूँ आपको, पच्चीस हज़ार रुपये आपने हमें दे दिए और आपने बोला कि भैया पाँच छः दिन बाद मैं बाकी की पेमेंट करूंगा, तो सीधी बात है कि पच्चीस हज़ार के बेसिस पे हम क्या है ना माल यहाँ से भेज देते हैं, माल यहाँ से भेज देते हैं कि यार ताकि आपको भी टाइम पे मिले, जब आप पेमेंट करो उसके एक आध दिन बाद आपको माल मिल जाए। अदरवाइज पूरा पेमेंट जब करोगे फिर हम यहाँ से पार्सल निकालेंगे तो वो पाँच छः दिन की जगह दस बारह दिन हो जाएंगे, क्योंकि पाँच छः दिन तो वैसे ही नहीं गया माल, और उसके बाद पाँच छः दिन और लगेंगे वहाँ पहुँचने में, तो दस बारह दिन बाद आपको माल मिलेगा। तब आपको ऐसा लगेगा कि यार इतना लेट कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। तो हम वो पच्चीस परसेंट तीस परसेंट जब पेमेंट हमारे पास में आ जाती है तो हम यहाँ से पार्सल भेज देते हैं ट्रांसपोर्ट में। अब ट्रांसपोर्ट से जब तक आपका पेमेंट क्लियर नहीं होगा तब तक हम वो बिल्टी नहीं बनवाएंगे। जब बिल्टी बनेगा उसके बाद में आपको वो माल मिलेगा, जब हम आपको बिल्टी देंगे। तो आपके पास इसकी कॉपी फोटो पे होनी ज़रूरी है, और ये कॉपी वही दुकानदार देगा जहां से आपने माल परचेस किया है, चाहे मेरे यहाँ से लिया है या फिर चाहे कहीं से भी लिया है, वही दुकानदार देगा जहां से आपने माल परचेस किया। ये एक ईजी प्रोसेस है, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ परचेस करना है, उस दुकानदार को ही बोलना है कि भैया ये प्रॉपर हमारा एड्रेस है, ये हमारी आईडी ले लीजिए और ट्रांसपोर्ट में माल डालना है। आपको आईडी एड्रेस भी नहीं बोलना है, आपको खाली यही बोलना है कि भैया ये पार्सल हमारा आपको ट्रांसपोर्ट में डालना है। बाकी डिटेल वो अपने आप ले लेगा दुकानदार आपसे, जो भी चाहिए, आईडी चाहिए वो मांग लेगा आपसे, प्रॉपर एड्रेस चाहिए आपको, माल कहाँ चाहिए वो मांग लेगा। दो टाइप से माल भेजे जाते हैं यहाँ सूरत से, एक तो होता है ट्रांसपोर्ट के थ्रू, एक होता है कुरियर के थ्रू। ट्रांसपोर्ट होता है वो सस्ता पड़ता है, कुरियर होता है वो महंगा पड़ता है।
कुरियर का मेन क्या रहता है, जैसे छोटे पार्सल होते हैं ना, एक बार जैसे आप मेरे पास आए लाख डेढ़ लाख का माल ले लिया, अभी अगली बार आपको आपके 10 दिन 15 दिन बाद में जो माल खत्म हुआ है बीस हज़ार पंद्रह हज़ार पच्चीस हज़ार का आपको वापस रिपीट मंगवाना है और आप बोलोगे भैया मेरे को घर तक डिलीवरी करवा दो ये, तो वो कॉस्टली थोड़ा पड़ता है। यानी दस पंद्रह हज़ार का माल भी ट्रांसपोर्ट का जो चार्ज होता है पचास हज़ार का, वो कुरियर का दस पंद्रह हज़ार के चार्जेस के बराबर होता है। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है। तो ट्रांसपोर्ट आपकी सिटी के, सिटी का जो लोकल ट्रांसपोर्टर एरिया होता है ना अपनी सिटी का, और सिटी के बाहर होता है, सिटी के पास में होता है, ट्रांसपोर्ट नगर टाइप का कुछ होता है, वहां पे वो आते हैं। उसके बिल्टी के ऊपर एड्रेस, मोबाइल नंबर आपकी सिटी का सारा मेंशन रहता है। वो भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है वो दुकानदार बताएगा, यानी कि अगर हमसे परचेस किया है तो हम बताएंगे कि भाई आपकी सिटी का ये नंबर है और मोबाइल नंबर है, आप कांटेक्ट कर लीजिए, और ये आपके शहर का एड्रेस है जहाँ पे ये आपका माल पड़ा हुआ है, आप वहाँ चले जाइए, आपको आपका माल मिल जाएगा। तो आपको खाली ये बिल्टी वहाँ पे लेके जानी है जो आपके पास है। अब चार्जेस का थोड़ा सा बता देता हूँ, ये प्रोसेस आप समझ गए होंगे कि भाई आपको कुछ नहीं करना है, माल डलवाना है, दुकानदार को बोलना है कि माल डाल दीजिए पार्सल में, उसने माल डाल दिया। उसके बाद ये बिल्टी दुकानदार आपको भेजेगा। दुकानदार भेजने के बाद में चार पांच दिन बाद जब भी वहां माल पहुंचता है, आप ये बिल्टी फोटो लेके वहां पहुंच जाइए, और अगर ओरिजिनल बिल्टी आपके पास आ गई है तो आप वो बिल्टी लेके पहुंच जाइए, वहां पे वो दे देंगे। क्योंकि ये मोस्टली क्या दुकानदार क्या होता है ना, कुरियर करते हैं, और कुरियर की वैसे जरूरत नहीं पड़ती है, फोन से ही काम हो जाता है। अगर बाई चांस कुरियर वाली जरूरत पड़े और कोई ट्रांसपोर्टर आपको बोलता है कि भैया ओरिजिनल बिल्टी जमा नहीं हुई है, आपको ओरिजिनल बिल्टी लानी ही पड़ेगी, उसके बिना हम माल नहीं देंगे, तो आपको खाली एक ही काम करना है कि जहां से परचेस किया उस दुकानदार को फोन करो और उनको बोलो भैया जो बिल्टी की ओरिजिनल कॉपी आपके पास में है वो आपके सूरत के अंदर, आपके सूरत के अंदर वहाँ जो ट्रांसपोर्ट का ऑफिस है, अभी जैसे मेहता ट्रांसपोर्ट में हमने डाला तो इसकी ब्रांच यहाँ सूरत में भी है, इसकी ब्रांच आपके शहर में भी है, तो आप बोलिए कि सूरत वाली ब्रांच में उसकी ओरिजिनल बिल्टी जमा करवा दीजिए। इतना ही बोलना खाली, वो समझ जाएगा कि भाई इनको माल लेने में परेशानी हो रही है, तुरंत लड़का भेजेगा अपना ट्रांसपोर्ट में और ये बिल्टी जमा करवा के आपका माल छुड़वा देगा। तो ये इजी प्रोसेस है, ये मैंने बता दी। अब जैसे ट्रांसपोर्ट के चार्ज मैं आपको बता देता हूँ। अब ये मेहता ट्रांसपोर्ट है, ये हमारा यूपी का सबसे फेमस ट्रांसपोर्ट है और बहुत अच्छी इनकी सर्विस है। ये चार बिल्टियां मैं इनकी अलग अलग दिखा रहा हूँ, चारों में अलग अलग चार्ज हैं अलग अलग हिसाब से। अभी जैसे फर्स्ट है मेरे पास में, आ, ये जैसे वाराणसी की बताई थी मैंने, ये माल गया हुआ है यहाँ से चौदह हज़ार नौ सौ बाईस रुपये का ओनली, ठीक है। यानी और <clears throat> इसमें क्या है, एक्चुअल वेट है ना वो है अट्ठारह किलो, यानी अट्ठारह किलो का ये पार्सल है, छोटा पार्सल होगा कोई। और जो ट्रांसपोर्ट ने चार्ज किया है कितने किलो किया है, साठ किलो का। अब इस ट्रांसपोर्ट की एक ही पॉलिसी है कि भाई साठ किलो मिनिमम, आप चाहे बीस किलो का पार्सल भेजो, चाहे चालीस किलो का भेजो, चाहे पचास किलो का भेजो, चाहे पूरा साठ किलो का भेजो, पैसा साठ किलो का ही लगेगा। यानी कि चौदह हज़ार वाला पार्सल भी चौदह हज़ार नौ सौ बाईस रुपये इसका एक्चुअल वैल्यू है, और पैसे कितने लग रहे हैं, छः सौ रुपये। यानी ये वहां जाने में, वाराणसी पहुंचने में चौदह हज़ार नौ सौ रुपये, यानी लगभग पंद्रह हज़ार का माल छह सौ रुपये में पहुंचा है। अब यही सेम इसकी दूसरी बिल्टी देखो आप, अब ये है आजमगढ़ की है, यूपी के अंदर, और इसके अंदर ये है पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये का, और इसके अंदर भी छः सौ रुपये छः सौ रुपये लग रहे हैं, सेम छः सौ रुपये, ठीक है। और ये तीसरी बिल्टी मैं आपको इसकी दिखाता हूँ, ये है पैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवालीस रुपये की, और इसके अंदर भी आपको छः सौ रुपये दिख रहा है। यानी ये पार्सल, यानी आपने पंद्रह हज़ार का लिया है तो भी छः सौ रुपये लिया है तो भी छः सौ लग रहे हैं, और पैंतीस का आ गया तो भी छः सौ। अब एक बड़े अमाउंट का मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक बड़ा अमाउंट है, जैसे ये इनका गया तीन लाख एक हज़ार दो सौ इकतालीस रुपये का टोटल, और इनके नंबर ऑफ पैकेज यानी कि पार्सल जितने हैं सात पार्सल इसके अंदर गए हैं, सात बड़े पार्सल। इनका टोटल अमाउंट लगा है अड़तीस सौ पचास रुपये। अब इनका किस हिसाब से लगा है पता है, एक पैकेट का पाँच सौ पचास रुपये, यानी अब तक जो किलो के हिसाब से लग रहा था अब वो पैकेट के हिसाब से लगा दिया पाँच सौ पचास रुपये, यानी पाँच सौ पचास रुपये एक पैकेट, सात पैकेट इनका हुआ तो लगभग हो गए पाँच सौ पचास इंटू सात चौंतीस सौ पचास रुपये। और जो तीन सौ चार सौ रुपये जो एक्स्ट्रा इन्होंने लिए वो हमाली वमाली करके अड़तीस सौ रुपये में। अब आप सोच के देखो कि जो फर्स्ट बिल्टी मैंने आपको दिखाई थी ना, चौदह हज़ार में छः सौ रुपये लगे थे इसमें, तो अब चौदह हज़ार में छः सौ और तीन लाख रुपये में अड़तीस सौ, दोनों में डिफरेंस देख लो। यानी कि अगर यही माल अट्ठाईस हज़ार का होता, दो पार्सल होते तो कितने बारह सौ, और छप्पन हज़ार का होता तो कितना हो गया बारह दूनी चौबीस, चौबीस सौ रुपये, और छप्पन का दुगना अगर होता ये तो एक लाख बारह हज़ार, एक लाख बारह हज़ार का होता तो चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस सौ रुपये लगते आपके एक लाख बारह हज़ार में, अगर ये अलग अलग पार्सल में आप बार बार मंगवाते तो। और ये ये तीन लाख का एक साथ गया है तो अड़तीस सौ रुपये में काम हो गया, यानी कि एक पार्सल पे साढ़े पाँच सौ रुपये, यानी कि एवरेज आपका देख लो कि पचास हज़ार रुपये तक का माल साढ़े पाँच सौ रुपये में ये जगह है अपनी जौनपुर, जौनपुर पहुंच गया यूपी के अंदर। तो ये चार्जेस इस हिसाब से लगते हैं यूपी के। एवरेज आप पकड़ लो कोई भी पार्सल चालीस पचास हज़ार पचपन हज़ार तक का आप परचेस कर रहे हो, चालीस से साठ हज़ार के बीच में कोई भी परचेस कर रहे हो, उसका पाँच सौ रुपये के आसपास चार्ज आएगा। वो 500 भी हो सकता है, 540 भी हो सकता है, 550 भी हो सकता है। ये मैंने यूपी का बताया, ठीक है। इसके बाद जैसे बिहार का मैं आपको बताता हूँ, <clears throat> और कुछ जो मेन मेन स्टेट है ना मैं सबका बता दूंगा आपको। ये जैसे बिहार का है, आ, ये छपरा डिस्ट्रिक्ट की है, ये माता ट्रांसपोर्ट है, माता ट्रांसपोर्ट ये बिहार में हमारा इसी ट्रांसपोर्ट में जाता है और बहुत फेमस ट्रांसपोर्ट है बिहार की। ऐसी छोटी से छोटा कस्बा भी है, वहाँ पे भी ये ट्रांसपोर्ट चला जाता है, माता ट्रांसपोर्ट। तो इसके अंदर ये गया हुआ छपरा, और इन्होंने तिरपन हज़ार तीन सौ तेरह रुपये की इनकी वैल्यू है एक पार्सल की, ठीक है। एक पार्सल गया तीन तिरपन हज़ार तीन सौ तेरह। इन्होंने चार्ज किया है किलो के हिसाब से, पार्सल का वेट है पचास किलो और दस रुपए के हिसाब से इन्होंने चार्ज किया, यानी पाँच सौ रुपये। पाँच सौ रुपये जो एक्चुअल एक्चुअल लगा है वो पाँच सौ रुपये इसमें एक पार्सल पहुंच गया। और जो ऊपर का छोटा मोटा इनका चार्ज होता है हमाली वमाली का, वो मिला के आपको ये ये मतलब साढ़े छः सौ रुपये में टोटल उस पार्टी को मिल गया। ये चीज़ें हो गई। साढ़े छः सौ में छपरा पहुंचा एक पार्सल, यानी तिरपन हज़ार का माल <clears throat> छपरा में पहुंच गया। ये जो दूसरा है ये है रांची, ये माता ट्रांसपोर्ट है रांची, और इसके अंदर जो वैल्यू है अमाउंट की एक लाख तेरह हज़ार चार सौ पंचानवे रुपये। अब ये एक लाख तेरह हज़ार चार सौ पंचानवे रुपये है, इसका ये गया रांची, और इनको जो पे करना पड़ेगा ना वो पड़ेगा एक हज़ार चालीस रुपये, और दो पार्सल है इसके अंदर, यानी एक हज़ार चालीस मतलब एवरेज क्या आई आपकी पाँच सौ बीस रुपये एक पार्सल का, पाँच सौ बीस रुपये एक पार्सल। और इन्होंने जो चार्ज किया है वो वेट के हिसाब से किया है, एक सौ दस किलो इनका टोटल वजन है एक लाख तेरह हज़ार के माल का एक सौ दस किलो, और नौ रुपये पर किलो के हिसाब से इन्होंने चार्ज किया। यानी कि जो मोटा मोटी गणित आप पकड़ोगे ना वो आठ से दस रुपये ग्यारह रुपये किलो आपका, आठ से दस रुपये ग्यारह रुपये किलो आपका वो होगा, तो ये चार्ज लगेगा आपका। यानी कि एक पार्सल साठ किलो का, जैसे मैंने बताया मैक्सिमम पचास किलो साठ किलो का बनता है, और दस रुपये भी अगर आप पकड़ोगे तो पाँच इंटू दस के पचास इंटू दस कितना हो गया पाँच सौ रुपये, या फिर साठ किलो का हो गया तो साठ इंटू दस कितना हो गया छः सौ रुपये। यानी ये पाँच सौ छः सौ रुपये में पचास साठ हज़ार रुपये तक का माल आपके किसी भी शहर में वो पहुंच जाएगा। अब जैसे राजस्थान की मैं बात करता हूँ, राजस्थान में एक जैसे सीकर पड़ता है हमारे उधर, तो ये पार्सल है जैसे इन्होंने चार रुपये किलो पे ही किया है, क्योंकि सीकर से सीधा ये किरण ट्रांसपोर्ट है, राजस्थान का सबसे बेटर ट्रांसपोर्ट है, बढ़िया ट्रांसपोर्ट है। और इन्होंने माल इनका गया हुआ है पचास किलो इन्होंने चार्ज किया है, और उनचालीस हज़ार चार सौ पिचहत्तर रुपये का माल गया एक पार्सल, और पचास किलो का इन्होंने चार्ज किया और रुपए लिए खाली एक सौ नब्बे रुपये, एक सौ नब्बे रुपये में पहुंच गया खाली माल। आप देख लो चालीस हज़ार का माल कुरियर में अगर तीन पीस डालोगे ना तो एक सौ नब्बे रुपये लग जाते हैं, दो पीस डालोगे तो भी डेढ़ सौ दो सौ रुपये लग जाते हैं, जबकि ये चालीस हज़ार का माल एक सौ नब्बे रुपये में लेके गए। यानी एवरेज क्या बैठ गई, पूरा चार रुपये किलो भी नहीं बैठा इनका। पचास किलो का चार्ज किया, एक सौ नब्बे रुपये लगाए तो मतलब चार रुपये भी पूरा नहीं बैठा है। और ये चीज़ होगी। इसके बाद में जैसे अपन साउथ साइड की बात कर लेते हैं, जैसे महाराष्ट्र हो गया या फिर कर्नाटक बेंगलोर हो गया। अब ये पहला जो मेरे पास में ना ये वीआरएल ट्रांसपोर्ट है, बहुत फेमस ट्रांसपोर्ट है, और इसी के अंदर हमारे जो ये साउथ के जितने जहाँ पे इस ट्रांसपोर्ट का ऑप्शन होता है हम सबसे पहले इसी में भेजते हैं कि यार ये अगर किसी भी सिटी में वीआरएल चल रहा है देन सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी वीआरएल होती है। सेफ्टी और सब पुराना ट्रांसपोर्ट भी है और बहुत भरोसेमंद है, बहुत अच्छा ट्रांसपोर्ट है। इनमें जैसे हमने पुणे भेजा था, पुणे महाराष्ट्र में पड़ता है। अब एक पार्सल का इन्होंने रेट किलो के हिसाब से चार्ज किया क्या, छः पॉइंट पचास, यानी साढ़े छः रुपये किलो के हिसाब से इन्होंने चार्ज किया है। अब ये जो माल मंगवाया ना हमसे, ये इसकी वैल्यू है अपने, ये तैंतालीस हज़ार रुपये का पार्सल है, तैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये का, और पाँच सौ तीस रुपये मात्र इन्होंने वहाँ पे पुणे में पहुंचा दिया, पाँच सौ तीस रुपये में। यानी कि वही एक उसमें चार्ज के हिसाब से हुए इन्होंने पैकेट के हिसाब से लिया। और फिर जैसे ये वीआरएल का एक लाख उनचालीस हज़ार दो सौ उनचास का ये है बेंगलोर का, ये बेंगलोर का है और वीआरएल सेम ट्रांसपोर्ट अभी जो दिखाया है, इन्होंने टोटल चार्ज लिया छः सौ साठ रुपये, एक लाख उनचालीस हज़ार, एक लाख उनचालीस हज़ार का माल इन्होंने सिर्फ छः सौ साठ रुपये में लिया है। और जो पैकेज है ना इनके टोटल वो दो है, यानी दो पार्सल है। और किलो कितना लिया आपने पता है, सात पॉइंट चालीस, यानी सात रुपये चालीस पैसे का किलो के हिसाब से इन्होंने वेट लिया है। टोटल पचहत्तर किलो वेट है और छह सौ साठ रुपये के अंदर इन्होंने पहुंचा दिया है। इनका जो एक्चुअल वेट होता है ना, वेट के हिसाब से पैसा होता है, वो पाँच सौ पचपन रुपये हुआ है। पचास रुपये इन्होंने स्टेशनरी चार्ज लिए हैं, जैसे बिल्टी वगैरह बना के देते हैं, पेन वगैरह, शाही वगैरह यूज़ करते हैं उसका, और बाकी जो अदर चार्जेस हैं वो पचपन रुपये, यानी छः सौ साठ रुपये में दो पार्सल, एक लाख चालीस हज़ार तक का माल यार, दो पार्सल, यानी कि क्या पड़ा, कुछ भी नहीं पड़ा, यानी एक कुछ भी नहीं पड़ा है। मतलब ये है कि सूरत से ट्रांसपोर्टेशन जो पड़ती है वो बहुत सस्ती पड़ती है। अब ये दिल्ली है, दिल्ली का ट्रांसपोर्ट है, दिल्ली का आप ये देख लीजिए कि <clears throat> पंजाबी बाग दिल्ली के अंदर पड़ती है एक जगह, वहाँ गया है और ये माल गया है टोटल अपने कंसाइनर है, ये एक लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ अड़तालीस रुपए का है। नीचे ये वैल्यू दी हुई है एक लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ अड़तालीस। अब ये इनके टोटल पार्सल है तीन, यानी कि तीन पार्सल एक लाख निन्यानवे हज़ार रुपये में हुए और तेरह सौ पचास रुपये इन्होंने टोटल पे करने हैं वहां पे जाके, यानी कि एक पार्सल आपका पाँच सौ रुपये भी पूरा नहीं पड़ा है, वो लगभग साढ़े चार सौ रुपये में एक पार्सल दिल्ली पहुंच गया सूरत से आपका। यानी ये डिस्टेंस पे थोड़ा डिफरेंस करता है, वो भी ज़्यादा डिस्टेंस होता है ना तो एक दो रुपए का ही गैप आता है, ज़्यादा गैप नहीं आता किलो के ऊपर, एक रुपए का। यानी कि अगर पचास साठ किलो का है तो पचास साठ रुपये थोड़ा और महंगा पड़ेगा, अगर <clears throat> किलोमीटर थोड़ा ज़्यादा है एक डेढ़ दो रुपए का फर्क पड़ता है। यानी ट्रांसपोर्टेशन सूरत से बहुत सस्ती है। तो पैसे जितने भी कई बार जैसे कमेंट आते हैं वो पूछते हैं कि भाई कितने रुपए लगेंगे भैया यहाँ तक पहुँचने में, एक पार्सल दो पार्सल, अगर मैं एक लाख का माल लूँ तो मेरे यहाँ पे कितने में पहुँच जाएगा। तो ये एवरेज थी, एक एवरेज पकड़ लो आप पाँच सौ रुपये पचास हज़ार के माल में और हज़ार रुपये लगभग आपके लाख रुपए के माल के आसपास। अब उसमें कई बार सौ पचास रुपये कम भी आ सकते हैं वो डिस्टेंस के हिसाब से, और कई बार सौ पचास रुपये ज़्यादा आ सकते हैं डिस्टेंस के हिसाब से। लेकिन ये इतना होता है कि आपकी ट्रांसपोर्टेशन का जो खर्चा है वो एक परसेंट है, वो एक परसेंट है, यानी पचास हज़ार का एक परसेंट पाँच सौ रुपये, लाख रुपए का एक परसेंट एक हज़ार रुपये, और दो लाख का दो हज़ार रुपये एक परसेंट, यानी एक परसेंट आपका खर्चा लगता है ट्रांसपोर्टेशन का, वो आप इन्वॉल्व कर लीजिए उसमें। और एक परसेंट मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा नहीं है यार, कोई भी ज़्यादा नहीं है। अगर दस हज़ार की चीज़ सौ रुपये में पहुंच रही है, पचास हज़ार की चीज़ पाँच सौ रुपये में पहुंच रही है, लाख रुपये की चीज़ हज़ार रुपये में पहुंच रही है, तो वो सूरत से मतलब कि मेरे हिसाब से पूरे इंडिया के अंदर इतनी सस्ती ट्रांसपोर्टेशन कहीं भी नहीं होगी। और ईजी प्रोसेस है, कोई भी ट्रांसपोर्टर ठीक है वो चार पाँच दिन की जगह कई बार एक दिन दो दिन एक्स्ट्रा लग जाते हैं, क्योंकि उनकी अगर गाड़ी पूरी नहीं भरी है तो वो भी नहीं जाते वैसे।
उनके हिसाब से लग रहा है, लेकिन सेफली माल आप तक पहुंचता है। दुकानदार की जिम्मेदारी होती है, ये मैंने आपको बता दी। जब तक आपके हाथों में माल नहीं आता, जहां से भी आपने परचेस किया है उसी दुकानदार की जिम्मेदारी होती है। और बिल्टी वाला प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया, ये बिल्टी आपको दुकानदार ही देगा, आपको खाली ट्रांसपोर्ट में दिखाना है, वो आपको माल दे देगा। अगर बाई चांस वो बोल रहा है आपसे ओरिजिनल बिल्टी के लिए, देन दुकानदार को फोन करें, वो आप और उसको बोलिए आपकी ओरिजिनल बिल्टी आपके शहर के ब्रांच के अंदर आप जमा करवा।